हेलो एवरीवन, आज हम लोग क्या देखेंगे तो Thymus Gland का स्टडी करेंगे। Thymus Gland कहाँ प्रेजेंट है, क्या है स्ट्रक्चर। हम लोग endocrine system को पढ़ रहे हैं। endocrine system में Thymus Gland कैसा स्ट्रक्चर है, तो अभी आपने पीछे इसके डायग्राम को देखा, ये एक लोबुलर स्ट्रक्चर है, लोबुल्स में बना हुआ है, है ना। कैसा था आपने पीछे देखा, लोबुल्स में है। लोकेशन इसका क्या है, तो ये लंग्स के बिहाइंड, लंग्स के दोनों लंग्स जो हमारा है उसके बीच में प्रेजेंट है और जस्ट स्टर्नम के पीछे है, यानी कि वेंट्रल साइड, और वहाँ पर भी क्या, तो एवोर्टा के आसपास है ये, ठीक है। तो ये इसका लोकेशन है। ये लोबुलर स्ट्रक्चर आप देख सकते हैं Thymus Gland का, है ना। पोजीशन हम लोगों ने देख लिया कि कहाँ है, तो लंग्स के बिहाइंड है। इम्पॉर्टेंट रोल क्या है, तो हमारे immune system को ये मजबूत करने का काम करता है। इसका ओरिजिन क्या है, तो इंडोडर्मल ओरिजिन है, है ना। हम लोग पढ़ चुके हैं तीन जर्म लेयर्स है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और क्या इंडोडर्म। तो ये इंडोडर्मल ओरिजिन है। कलर इसका क्या है, ये पिंकिश कलर का है, सॉफ्ट नेचर का है, है ना। किससे बना हुआ है, तो ये लिम्फॉइड टिश्यू का कलेक्शन है, है ना। ये प्रोमिनेंट ग्लैंड है और एज के साथ साथ जैसे जैसे एज बढ़ता है, है ना, वो ये क्या होता है, डिजनरेट करता है। जनरली जो है तेरह साल पंद्रह साल तक, ये तेरह साल मैक्सिमम ये बेहतर तरीके से काम करता है, हमारा immune system को मजबूत करने का काम करता है। अगर हमने हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। ये क्या करता है, तो अब Thymus Gland से hormone का सिक्रीशन होगा। कौन सा hormone, thymosin hormone. नेचर कैसा है इसका, तो पेप्टाइड नेचर का है। Thymosin इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसमें, तो डिफ्रेंसिएशन, किसके डिफ्रेंसिएशन, टी लिम्फोसाइट के, है ना। और ये क्या करेगा, सेल मेडिएटेड immunity को प्रोवाइड करने का काम करेगा। किसको, सेल मेडिएटेड immunity, है ना। ये टी लिम्फोसाइट कई तरह के लिम्फो सेल में बदल जाते हैं, किलर सेल है, हेल्पर टी सेल है, है ना, वो हम लोग आगे देखते हैं। और क्या है, तो ये जब ये टी लिम्फोसाइट जो है आगे चेंज करता है, प्लाज्मा सेल का फॉर्मेशन करता है, तो ये एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करता है और तब ये ह्यूमोरल immunity को प्रमोट करने का काम करता है। थाइमस डिजनरेट करेगा जैसे ही एज ओल्ड होगा, है ना। और साथ में होता क्या है, ओल्डर एज में thymosin भी hormone जो है सिक्रीशन डिजनरेट हो जाता है और इसलिए ओल्ड पर्सन के इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो कैसे हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, है ना। Thymus Gland का स्ट्रक्चर, ऊपर वाला कॉर्टेक्स दिख रहा है, मेडुला, फिर कॉर्टेक्स, मेडुला, इस तरह से ये हमारा ग्लैंड है। यंग स्टेज का टी एस सेक्शन आपको दिखाया गया है, ठीक है। आप देख सकते हैं कॉर्टेक्स का हिस्सा है ना, सेप्टा है, कनेक्टिव टिश्यू मौजूद है, और क्या है इसके लोब्स है, है ना। हर लोब्स में कॉर्टेक्स भी है, मेडुला भी है, कॉर्टेक्स भी है और मेडुला भी है।
ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। Thymus Gland को हम लोग चार्ट, फ्लो चार्ट के थ्रू देखते हैं। Thymus Gland क्या कर रहा था, तो ये thymosin hormone का सिक्रीशन कर रहा था। thymosin hormone की वजह से दो immunity हमको मिल रहा था, एक तो हमारा सेल मेडिएटेड immunity और दूसरा क्या, humoral immunity. Cell mediated immunity में सी एम आई इसको पढ़ते हैं और ये टी लिम्फोसाइट का प्रोडक्शन करता है। ये टी लिम्फोसाइट्स जो है मैच्योर करके डिफ्रेंशिएट करते हैं। ये टी हेल्पर सेल का फॉर्मेशन करते हैं, टी किलर सेल का फॉर्मेशन करेंगे, सप्रेसर सेल का फॉर्मेशन करते हैं, है ना, और मेमोरी सेल का फॉर्मेशन करते हैं। सबका काम आपको पता है क्या है पता। हेल्पर टी सेल तो हमारे इम्यून, immune system को मजबूत करने में यानी लिम्फोसाइट के वर्क में हेल्प करेगा। किलर सेल जो है फैगोसाइटिक नेचर का है, वो क्या करेगा तो जर्म्स वगैरह को ख़त्म करने का काम करेगा। सप्रेसर टी सेल जो है हमारे एंटीबॉडी सिक्रीशन को रोकने का काम करेगा। मेमोरी सेल टी सेल क्या है, तो memory T cell T lymphocyte modify करता है और जब इसे एंटीबॉडी बनाना होता है तो लिम्फोसाइट जो है पहले से डिवाइड होकर के ढेर सारा सेल का फॉर्मेशन करता है। तो ये सेल जो है वो प्लाज्मा सेल कहलाते हैं और प्लाज्मा सेल ही हमारा क्या करते हैं, एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करते हैं। जब एंटीबॉडी बन जाता है, है ना, और प्राइमरी रिस्पॉन्स के वक्त जो है ये एंटीबॉडी काम करके हमारे हमारे हमको डिजीज से प्रोटेक्ट करते हैं और फ्यूचर के लिए ये मेमोरी सेल में कुछ सेल्स जो है, कुछ सेल मेमोरी सेल बदल जाएंगे और वो उसको रिमेंबर रखते हैं कि फ्यूचर में भी इसको ख़त्म करना है, है ना। तो ये हमारा पार्ट किसका था, एंटीबॉडी वाला, ह्यूमोरल immunity का था, है ना। ये टी लिम्फोसाइट प्लाज्मा सेल बनाए, प्लाज्मा सेल से बी लिम्फोसाइट, है ना, और ये सेल में <clears throat> बी लिम्फोसाइट, इसको बी लिम्फोसाइट मेडिएटेड immunity भी कहते हैं। और क्या है, तो ये स्टिमुलेट करेगा क्या, तो प्लाज्मा सेल के फॉर्मेशन को, प्रोडक्शन होगा एंटीबॉडी का, बता ही दिए। और मेमोरी सेल जो है रिमेंबर करके रखेगा फ्यूचर में इस तरह के चीज़ों को रोकने के लिए, है ना। कैसा लगा हमारा वीडियो, हमारे चैनल से जुड़ेंगे और जहां भी आपको नए वीडियो की ज़रूरत है तो हमें बताएंगे, कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।